अगली बॉनी किस्म है बीपीटी बावन शुन्य चार ये किस्म 135 से 140 दुनों में तयार होकर 45 से 50 कुइंटल प्रती हेक्टेर की उपज देने में सक्षम है 20 किलोग्राम प्रती हेक्टेर की दर से 10 से 25 जून के बीच बीज का प्रयोग करना चाहिए और इसकी रुपाई 20 गुना 15 सेंटिमीटर की दूरी पर करनी चाहिए सबोर अर्धजल BAU सबोर दौरा विक्सित यह उन्नत प्रभेत 120 से 125 दिनों में तयार हो जाती है इसकी उपज शमता 50 से 55 किलोग्राम प्रती हेक्टेर है बीजदर 25 किलोग्राम प्रती हेक्टेर है मध्या अगात में इसका बीज नर्सरी में गिराना चाहिए और इसकी रुपाई भी 20 गुना 15 सेंटिमीटर की दूरी पर करनी चाहिए अगली किस्म है सबोर श्री ये भी पी यू सबोर द्वारा विक्सित धान की एक बेहतर किस्म है यह 140 से 145 दिनों में तयार होकर 50 से 55 क्विंटल प्रती हेक्टेर की ओसत उपज देती है इस प्रभेद की नर्सरी में 25 किलोग्राम प्रती हेक्टेर की दर से मध्यम समय में बीज गिराना चाहिए आपको बता दें कि मुख्य खेत में सबोर श्री के पौधों की रुपाई 20 गुना 15 सेंटिमीटर की दूरी पर ही करनी चाहिए सबोर दीप बिययू सबोर दौरा विक्षित एक उन्नत किस्म है जिसकी उपशमता 40 से 45 क्विंटल प्रती हेक्टेर है यह किस्म 110 से 115 दिनों में तयार हो जाती है 25 किलोग्राम प्रती हेक्टेर की दर से आगात समय में बीज गिराना चाहिए इस किस्म के बिचुड़े की रुपाई 20 गुना 15 सेंटिमेटर की दूरी पर करे यह उपरी तथा मध्यम दोनों जमीन के लिए सही है